हेलो फ्रेंड्स, ये है हमारी मार्बल brownie, जिसे हमने बिना अंडा, बिना oven, बिना ऑयल के बनाया है। तो चलिए बिना देरी किए फटाफट बनाना शुरू करते हैं इसे। इसके लिए मैंने एक कप मैदा ले लिया है, जिसको दो तीन बार छान लिया है मैंने। हाफ कप पाउडर शुगर ले रही हूँ, जो घर पे ही पीसी हुई है, इसे भी छान लें। एक टीस्पून मैं इसमें बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ और एक टेबल स्पून कोको पाउडर। अब पहले इनको मिक्स कर लेंगे, फिर हम इसमें रूम टेम्परेचर का दूध डाल के इसका एक गाढ़ा बैटर बना लेंगे। दूध थोड़ा थोड़ा करके डालें फ्रेंड्स। ये देखिए, ऐसा गाढ़ा बैटर बनाना है। अब मेरे पास ये चॉकलेट गनाश है जो मैंने घर पे ही बनाया है और बिना क्रीम के बनाया है। और अभी ठंड है ना, तो ये रूम टेम्परेचर पे ही इतना गाढ़ा हो चुका है। तो अब इसमें हम 100 ग्राम चॉकलेट गनाश डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको ये recipe पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके भी बताएँ कौन सी सिटी से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं। और अगर कोई recipe देखना चाहते हैं तो वो भी बताएँ, मैं ज़रूर ट्राई करूँगी बनाने की। अब मैं इसमें दो टेबल स्पून घी डाल रही हूँ, जो घर का बना हुआ घी है। आप चाहें तो बटर डाल लें। इसमें ऑयल ना डालें फ्रेंड्स, क्योंकि ऑयल से इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। घी या बटर ही डालें। और बेक करने के लिए मैंने बाटी कुकर को 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे प्री हीट कर लिया है। और अगर आप oven में बेक करना चाहते हैं तो oven को आप 180 डिग्री पे 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लें। अब हम इसे ग्रीस किए हुए मोल्ड में डाल लेंगे। और इसे अच्छे से टैप टैप कर लेंगे। अब इसको मार्बल इफेक्ट देने के लिए मेरे पास वाइट चॉकलेट गनाश है, ये देखिए। अब इस गनाश को हम इस पूरे बैटर पे फैला लेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके, और थोड़ी-थोड़ी दूरी पे फैलाएंगे। ये देखिए, अब टूथपिक की मदद से हम इसकी डिजाइन दे देंगे। और अब मैं इसे प्री हीटेड बाटी कुकर में बिल्कुल लो फ्लेम पे 30 से 35 मिनट के लिए बेक करूँगी। और oven में भी आप इसे 25 से 30 मिनट के लिए बेक कर लें। तो अब हम इसको बेक करने रख देते हैं। तो ये देखिए, 30 मिनट में अच्छे से बेक हो गया है। तो अब हम इसको कट कर लेंगे। आपको जैसी साइज़ पसंद हो उस साइज़ में कट कर लें, छोटी या बड़ी। मैं नॉर्मल साइज़ में कटिंग कर रही हूँ इसकी।
और ये रूम टेम्परेचर पे फ्रेंड्स चार से पाँच दिन तक ख़राब नहीं होगी और फ्रिज में रखेंगे तो फ्रिज में ये पंद्रह दिन तक ख़राब नहीं होगी। तो ये देखिए कितना अच्छा लुक आया, एकदम फजी brownie तैयार हुई है हमारी। शाइनिंग आप देख सकते हैं और इसका मार्बल इफेक्ट भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। तो फ्रेंड्स आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें और आप भी इसे बिना ऑयल, बिना oven, बिना अंडे के ऐसे आसानी से घर पे बनाएं और इसको गर्म या ठंडा जैसे आपको पसंद हो वैसे इंजॉय करें। Thank you.